हिंदू देवता पर बयान देकर चोतरफा घिरे राहुल गांधी पीजपी का पलटवार राहुल लोकतंत्र पर काला धबबा राहुल की क्या है मजबूरी करते हैं चीन की तरफदारी आपको बता दे कि कॉंग्रस की सांसिद राहुल गांधी ने विदेशी धर्ती से बयान देकर के एक बार फिर से देश में राशना तेक्वेवात खड़ा कर दिया है दरसले आपको बता दे कि लोकस सभाग में नेता प्रतिपाक्ष राहुल गांधी ने देवताओं को ले करके टिपड़ी की है इतना ही नहीं उन्हों ने चीन की भी तरफदारी की है आपको बता बतादे कि भारतिय जंदा पार्टी ने सोमार को लोग सभा में नेता प्रतिपाक्ष राहूल गांधी पर अमेरिका में उनकी ताजह टिपणी को ले करके तीखा हमला बोला और उन्हें भारतिय लोकतंत्र के लिए काला धबा बता दिया बतादे कि बीजुपी के रास्टिय प्रवक्ता गौराव भाटिया ने प्रेस कॉंफरेंस के दौरान राहूल गांधी पर विदेश में अपनी टिपणियों से लोकतंत्र को कमजोर करने की कोशिश करने का रोप लगाया है उन्होंने कहा कि हर कोई जानता है कि राहूल गांधी एक अपरिपक्व और पार्ट टाइम मेता हैं लेकिन जब से वो लोग सभा में विपाक्ष के नेता बने हैं तब से लोगों ने उनके खंधे पर बहुत बड़ी जिम्मदारी डाल दी है लेकिन मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि राहूल गांधी भारतिय लोकतंत्र के लिए काला धब्बा है उन्हें ये भी नहीं पता कि विदेशों में क्या बाते कहनी चाई गौरव भाटिया ने दावा किया है कि कॉंग्रस ने अपने शासन के दौरान चीन के हस्ताक्षर किये थे उन्होंने कहा कि राहूल गांधी भारतिय लोकतंत्र को कमजोर करने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं यह उसी समझोता ग्यापन का नतीजा है अगर मैं गलत हूं तो राहूल गांधी कॉंग्रस के अध्यक्ष मलिक अरजन खरगे को मैं चुनाती देता हूं कि वो चीन के साथ साइन किये गए MOU को सारवचने करे सुनिए गौरव भाट्या क्या कह रहे हैं देगे राहूल गांधी अपरिपक्व हैं पार्ट टाइम नेता हैं यह सब जानते थे लेकिन लीडर ओफ ऑपोजिशन बनने के बाद एक बड़ी जिम्मेदारी उनके कंदों पर जंता ने दिये आज ये कहते हुए धुक हो रहा है कि राहूल गांधी भारत के लोक्तंत्र में काला धब्बा हैं उनको ये भी नहीं पता है कि विदेशी भूमी पर जाकर क्या बात करनी है और जिस सम्विदान को वो पकड़कर गूमते हैं उस सम्विदा को उन्होंने कभी पढ़ा नहीं और चीन के किलाफ एक शब्द एक व्यक्तव नहीं दे पाई पहली बात दूसरी बात रहो भारत को कमजोर बताते हैं बारत की असेना पिट गई जो कभी हो नहीं सकता है और चीन के साथ वो खड़े रहते हैं तीसरी बात बार बार हमने मांग करी की चीर के साथ आपने पार्टी टू पार्टी समझाता किया जब कॉंग्रिस सरकार सक्ता में थी वो MOU सारजनिक करिये और आज बड़ी जिम्मदारी से और विश्वास से मैं कह सकता हूँ भारत के लोक्तंत्र को कमजोर करने की ये जो कड़ी लगा रखी है राउल गांदी ने ये उस MOU का ही परिड़ाम है और अगर मैं गलत हूँ तो राउल गांदी को चुनौती देता हूँ खड़गे जी को चुनौती देता हूँ वो MOU सारजनिक करिये और सबसे बड़ी बात है हमने देखा है विदान सबा के चुनाफ जम्मू कश्मीर में है एक तरफ ये लोग कहते थे अनुचेत 370 हटा के दिखाओ नरेंद्र मोदी जी वो विक्ती है जिनोंने भारत को मजबूत किया अनुचेत 370 संशोदित करके हटाया अब ये छाती पीटते हैं कि कैसे हटाया लेकिन आज सवाल ये है राउल गांदी सम्विधान आप उठाते हो सम्विधान की अनुचेत 370 अनुचेत में पहला शब्द टेंप्ररी था क्या आपने वो पढ़ा क्या आपने पढ़ा अस्थाई आप 55 साल सत्ता में रहते हो नई हटा पाते हो मोदी जी हटा देते हैं और रंजिश हैसी इतनी पीड़ा कि इनके साती है नाशनल कॉनफरेंस वो कहते हैं अफजल गुरू आतक की हमारे भाई बेनों की जान चली गई और ये कहते हो उसको फासी दी तो क्या हुआ क्या मिला भारत को आज एक तरफ नरेंद्र मोदी जी हमारी सरकार भारतिय जंता पार्टी और जंता जीरो टॉलरेंस फॉर टेरिरिजम ये पॉलिसी है दूसरी तरफ आतंकियों को नैक्सिलाइट्स को ऑक्सिजन देने का काम कोई कर रहा है तो वो ऑक्सिजन सिलेंडर कॉंग्रिस पार्टी और इंडी एलाइंस है और इसी लिए जब इस तरह के गंभीर प्रश्ट पूचे जाते हैं तो भारत की धर्ती पर इनमें इतना माद्दा नहीं है कि एक शब्द बोल दे विदेशी भूमी पर जाके भारत के खिलाव दुष प्रचार करते हैं वहीं दूसरी और बीचपी के प्रवक्ता शहजाद पुनावाला की बात करें तो उन्होंने भी राहूल गांधी को जम कर घेरा है पता दे उन्होंने कहा कि राहूल गांधी विदेश धर्ती पर जाकर अपनी पुरानी आदतों से वाज नहीं आ रहे हैं हिंदू संस्कृती सनातन धर्म भारत को गाली देना अपमारित करना ये सब कुछ वो नहीं छोड़ते हैं उन्होंने आज एक अद्भुद ग्यान दिया वो कह रहे हैं कि देवता का मतलब भगवान नहीं होता है क्या कभी राहूल गांधी दूसरे धर्म को ले करके ऐसी ब कर दिया सनीय शहजाद पुनावाला क्या कह रहे हैं जब राहूल गांधी इस प्रकार की बाते करते हैं तो लगता है कि सो चूहे खाकर बिल्ली हज को चली एक मुहावरा है इसको रियालिटी में नाले राहूल गांधी जी आइडिया पर बोलेंगे जिनकी पार्टी ने इ परिशय में वो लोग बोल रहे हैं जिनके डियाने में इमर्जंसी लगाना है जिनके डियाने में प्रियांबल चेंज करना है जिनके डियाने में समविधानिक अधिकारों और संस्थाओं को कुचलना है जिनके डियाने में नाकेवल प्रियांबल मतलब प्रियांबल के तो आपके Family and Friend Alliance वाले, National Conference वाले कह रहे हैं कि हम 370 जमु किश्मीर में लागू करेंगे, इसका मतलब कि भारत का सम्विधान वालागू नहीं होगा, 370 हटने के बाद ही लागू हुआ है, इसका मतलब यह है कि जो आरक्षन वालमी की समाज को मिल रहा है, वो नहीं मिलेगा, ज खारीच करें और हटाने का काम करें, और देखें, जहां तक महिलाओं की बाद भी राहूल गांदी करते हैं, तो के से कोलकता पर खामोश, कठुवा में बलातकारी के समर्थक को लेकर लाल सिंग को स्टार पचारक बना दिया, उस पर खामोश, केरला में सिमी जॉन रोज को हटा दिया गया, क्योंकि उन्हें कास्टिंग काउच पर बोला, उस पर खामोश, कन्नौज में नवाब यादव का डिने टेस्ट आ गया, कि बच्ची के साथ वलातकार किया, उस पर खामोश, तो जो कोलकता से लेकर केरला और कन्नौज तक खामोश रहते हैं, वो कम से कम मह दिलाओं के विशय पर इस प्रकार की बाते ना करें और भारत को, और भारत के लोगों को विदेशी धर्ती पर जाकर बदनाम करने का प्रहास ना करें, देखे, ये राहूल गांदी वही है, जिनोंने हमें मंदिरों में जाने बाले लोग, लड़कियों को छेड़ते हैं, ये ग्यान दिया था, शिवजी संसार को निगल लेते हैं, ये ग्यान दिया था, गरीबी एक मानसिक अवस्था होती है, ये ग्यान दिया था, अब इनका एक नया ग्यान सामने आया है, कि देवता भगवान ही नहीं होता, तो इस प्रकार का जो ग्यान है, वो केवल और केव हिंदू आस्था पर चोट करने के लिए बार बार राहुल गांदी देते हैं। करना यह इनका स्टेंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बन चुका है कि हिंदू को दो गाली ताकी मिले वोट बैंक की ताली क्या किसी और धर्म के पैगंबर देवता इस्ट भगवान किसी मजब के उपर वाले को इस प्रकार की बाते कहीं जा सकती है कि यह देवता भगवान नहीं होते तो यह दिखाता है कि किस प्रकार से वोट बैंक के चलते केवल हिंदू की आस्था को गाली देनी है अपमानित करना है दरसल राहूल गांदी तीन दिन के अमेरिका दौरे पर गये हैं इस दौरान टेकसास यूनिवलसिटी में चात्रों के साथ समवात करते एक ऐसा वैक्ती है जिसकी आंतरिक भावनाएं उसकी बहरी अभिवैक्ती के समहा नहीं है जिसका अर्थ है कि वो पूरी तरीके से पारदर्शी वैक्ती है इसका मतलब भगवान नहीं है अगर कोई वैक्ती मुझे वो सब कुछ बताता है जो वो मानता है या सूचता है और डर लालच या महतवकान शाओं को कैसे दबाते हैं और दूसरों लोगों के डर और महतवकान शाओं का निरिक्षण कैसे करते हैं इतना ही नहीं जहां रहुत गांधी ने देवता को ले करके अपनी नई परिभाशा विदेशी धरती पे जा करके गड़ी है तो वहीं दूसरी भारत में बेरोजगारी बढ़ रह रही है लेकिन जहां राहलगान गांधी अस सब बैयान दे रहे है तो उपना बिजनस क्रीईट कर रहे है लेकिन राहुल गांदी इन तमाम तथियों को ध्यान में रखने के बावजूद विदेशों में जाते हैं और इस तरीके की बाते करते हुए नसर आते हैं जिसके बाद विदेश में तो भारत की image को लेकर के जो इस्थती है वो देखने को तो मिलती ही है लेकिन इसके अलावा भारत में भी राहूल गांधी के विदेशों में दिये गए इन बयानों को लेकर के राश्नीती भी च्छरम पड़ देखने को मलती है, अक्सर राहूल गांधी विदेशी धरती पर जाते हैं, इस तरीके के बयान बाजी करते हैं और जब देश में उनके बयानों को सुना जात तो ना सिर्फ जो सत्ता रून बीज़पी है इसका वरोत करती है बलकि आम जनता भी राहुल गांधी के इस बयानों को ले करके काफी जादा वरोत करती हुई नसर आती है और साफ तोर से राहुल गांधी का जो बयान है उसको ले करके काफी जादा सियासी हंगामा देश के अ मलता है फिलाल अस पूरे मामले को ले करके आपकी क्या राय है हमारे कॉमेंट सेक्शन में सरूर बताएं धन्यवाद